हेलो फ्रेंड्स, Jay Dwarkadhish. आज हम बनाएंगे bharwa bhindi की बहुत ही टेस्टी सब्जी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने तीन सौ ग्राम भिंडी को अच्छे से वॉश करके उसे पोंछ लिया है। पोंछना बहुत ही ज़रूरी है उसका चिकनापन हटाने के लिए। अब हम भिंडी को इस तरह से काट लेंगे। आगे पीछे का हिस्सा निकाल के हमें बीच में से इस तरह से काट लेना है। देखना है कि कोई कीड़ा वगैरह ना रहे। अगर कोई भिंडी इस तरह से बड़ी हो तो इसे बीच में से दो भाग में काट लेना है और उसको भी बीच में से इस तरह से काट लेंगे। इस तरह से हम सारी भिंडी को काट कर तैयार कर लेंगे। अब हम जा रहे हैं मसाले की तैयारी करने के लिए। तो स्टफिंग के लिए यहाँ पे मैंने एक बाउल ले लिया है। उसमें एक चम्मच लहसुन की चटनी, नॉर्मल लाल मिर्च, काश्मीरी लाल मिर्च आधा चम्मच, डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर और फ्रेश कटा हुआ धनिया हमें बहुत सारा लेना है। इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और स्वाद अनुसार नमक ले लिया है और थोड़ा सा ऑयल। अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमारा मिक्सर बनकर बिल्कुल रेडी है। अब हम चलते हैं स्टफिंग की प्रोसेस में। बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है इसकी। आप भी चाहो तो इस तरह का मसाला आप बना सकते हो। अब हम भिंडी का स्टफिंग करेंगे। तो भिंडी का जो हमने काट लगाया था वहाँ हमें मसाला भरना है इस तरह से। अगर आपको थोड़ा मीठा पसंद है तो आप शुगर भी थोड़ा आधा चम्मच जितना डाल सकते हो। मैंने यहाँ पे शुगर का यूज़ नहीं किया है। इस तरह से हम एक एक करके सारी भिंडी रेडी कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने सारी भिंडी को अच्छे से स्टफिंग कर लिया है। अब हम इस भिंडी को स्टीम में पकाने वाले हैं। स्टीम में पकाने से क्या होता है कि हमारा मसाला जो है वो निकल नहीं जाता और खाने में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। तो मैंने पहले से ही एक बर्तन में पानी को गर्म करने के लिए रख दिया था। पानी हमारा गर्म हो गया है। अब हम एक एक करके सारी भिंडी को स्टीम में पकने के लिए रख देंगे। इस तरह से हमने सारी भिंडी को छोड़ दिया है पकने के लिए। यहाँ पे मैंने फ्रेश भिंडी का यूज़ किया है। फ्रेश भिंडी जल्दी से पक जाती है और खाने में बहुत ही अच्छी टेस्टी लगती है और फ्रेश लगती है। तो यहाँ पे मैंने ढक्कन से कवर कर दिया है और गैस की हाई फ्लेम पर मैंने इसे पाँच मिनट के लिए स्टीम में पकने के लिए छोड़ दिया है। चलिए तो अब हमारा फाइव मिनट कंप्लीट हो गया है। गैस की मीडियम फ्लेम कर दी है हमने और देख लेते हैं कि हमारी भिंडी स्टीम में अच्छे से पक गई है या नहीं। बहुत ही केयरफुली से हमें यह ढक्कन खोलना होगा क्योंकि ये बहुत ही गर्म हो जाता है। देखिए हमारा bharwa bhindi है वो पककर बिल्कुल रेडी है। देखिए बहुत ही बढ़िया लग रहा है और खुशबू भी बहुत ही अच्छी आ रही है। तो अब हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसे ठंडा करने के लिए पाँच से सात मिनट तक रख देती हूँ।
अब हम भिंडी का तड़का लगाएंगे। तो एक कढ़ाई में मैंने तेल को गरम करने के लिए रख दिया है। ये अब हमारा ऑयल गरम हो गया है। इसमें एक चम्मच राई ऐड किया, आधा चम्मच जीरा और थोड़ी सी हींग। अब हम इसके अंदर कटी हुई प्याज ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज प्याज को अच्छे से इस तरह से काट लिया है। इस तरह से कटी हुई प्याज दिखने में बहुत ही अच्छी लगती है। तो प्याज हमारी अच्छे से पकने लगी है। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ टमाटर ऐड करेंगे। तो चलिए टमाटर ऐड कर दिया। टमाटर को भी बहुत ही बारीकी से चॉप करना है। टमाटर अच्छे से गल जाए इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा नमक डाल दिया। नमक को हमें बहुत ही ध्यान से डालना है क्योंकि हमने स्टफिंग में भी लिया है। जब तक हमारा टमाटर गल ना जाए तब तक हम इसे पकाएंगे। चलिए तो अब हमारे टमाटर गल गए हैं। अब हम इसके अंदर जो हमने स्टीम में पकाया था वो bharwa bhindi ऐड करेंगे। अब ऐड करने के बाद हमें एक चीज़ का ध्यान रखना है कि बहुत ही बारीकी से हिलाना है, वरना हमने जो स्टफिंग किया था वो निकल जाएगा। तो चलिए अब हमारी सब्जी बनकर बिल्कुल रेडी है। तो अब हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देते हैं और bharwa bhindi को हम डिश में डाल के सर्व कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक सर्विंग डिश ले लिया है। इसके अंदर मैंने bharwa bhindi डाल दी है। bharwa bhindi दिखने में तो बहुत ही अच्छी लग रही है, खाने में भी उतनी ही टेस्टी होगी। तो bharwa bhindi बनाना बहुत ही ईजी है। ये तकरीबन दस से बारह मिनट में बन जाती है। वापस से हम इसके ऊपर फ्रेश कटा हुआ धनिया ऐड कर देंगे। bharwa bhindi को आप रोटी, पूरी या फिर पराठा के साथ खा सकते हो। तो आप लोग भी इस तरह से भिंडी ज़रूर बनाना और खाकर हमारे साथ आपका अनुभव कमेंट सेक्शन में शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो हमारी आज की वीडियो लास्ट तक देखने के लिए thank you very much. अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye and take care.